अनेकों साल रिसर्च के बाद जब कोई बड़ी कंपनी किसी प्रोडक्ट को मार्केट पे लॉन्च करने वाली होती है, उस प्रोडक्ट को लेकर ट्रायल लगाती है, डेमो लगाती है, किसानों पे लेके जाती है और ये समझने की कोशिश करती है कि प्रोडक्ट में क्या अच्छा है, क्या कमी है। जब उसको अच्छा समझ में आता है तब जाके उसको मार्केट पे लॉन्च करती है। तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं तरुण बारिक और आप देख रहे हैं VILLAGE Farming। किसान भाइयों, आज हम आए हैं छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले के ग्राम कोटेरी में, जहां Syngenta company का एक प्रोडक्ट बेलोरिक, जो Herbicide प्रोडक्ट है, इसका डेमो लगा है। ये क्या काम करता है, कैसे काम करते हैं, उसके बारे में जानेंगे और साथ ही बात करेंगे किसान से भी। और वीडियो में बहुत कुछ होने वाला है क्योंकि हम फील्ड भी दिखाएंगे, तो आप बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंदर तक। किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे कि जो लाल टेप से कवर हुआ है, इस फील्ड में किसी भी प्रकार का दवाई डाला नहीं गया है, यानी कि इस क्षेत्र में, इस फील्ड में ये, ये घास उगते हैं जो कि आपको वीडियो के माध्यम से नज़र आ रहा है। इसके बाद अगर हम राइट साइड की बात करें तो इस क्षेत्र में Syngenta company का बेलोरिक को डेमो डाला गया है, जो कि एक समान नर्सरी और थोड़ा सा ग्रीननेस भी नज़र आ रहा है। कंपनी कहती है कि जहां जिस धान पर बेलोरिक का इस्तेमाल होता है, थोड़ा सा कंसा भी आ जाता है और थोड़ा सा ग्रीननेस भी, ग्रीन बेल्ट भी लंबे समय तक बना के रखता है। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि जो बेलोरिक है वो प्री और पोस्ट दोनों है, यानी कि उगे हुए घास को कंट्रोल भी करता है और उगने भी नहीं देता। थोड़ा सा ज़मीन को भी देखने की कोशिश करते हैं वीडियो के माध्यम से, तो आप देख पा रहे होंगे कि थोड़ा सा ज़मीन भी साफ़ है, यानी कि कोई घास उगा नहीं है दोबारा। थोड़ा सा ग्रीननेस के साथ साथ हमें कंसा भी थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला इस फील्ड में, अपेक्षा उस फील्ड की जहां किसान अपने पद्धति से दवाई का प्रयोग किए हैं और जहां दवाई का प्रयोग भी नहीं हुआ है। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे वीडियो के माध्यम से कि इस फील्ड में एक समान नर्सरी दिख रही है, साथ ही ग्रीननेस भी थोड़ा ज़्यादा है और कोई भी घास उगा नहीं है और उगे हुए घास को भी अच्छे से दवाई कंट्रोल किया है। अब हम उस फील्ड में जाते हैं जहां किसान अपने पद्धति से दवाई का प्रयोग किए हैं, तो चलते हैं उस फील्ड में। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे कि जो नीले टेप से जो कवर हुआ है इस फील्ड में किसान अपने पद्धति से, यानी कि जो मार्केट में उपलब्ध हो जाता है दवाई Herbicide, उसको प्रयोग किए हैं। तो किसान भाइयों, आप वीडियो के माध्यम से साफ देख पा रहे होंगे कि इसमें ग्रीननेस भी कम है और घास का भी अच्छे से नियंत्रित नहीं हुआ है अपेक्षा बेलोरिक के। बेलोरिक में एक समान नर्सरी दिख रहा था, इसमें आप देख सकते हैं कि घास दिख रहा है। हम आगे चल के बेलोरिक का डोज भी बताएंगे और किसान से भी बात करेंगे कि किसान क्या बोल रहे हैं बेलोरिक को लेकर। साथ ही इसकी भी बात करेंगे कि किस फील्ड में हम बेलोरिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, लाई चोपी या खुर्रा बोनी या रोपाई। साथ ही इसकी भी बात करेंगे कि कौन घास के किस अवस्था में हम बेलोरिक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो सबसे पहले हमारे किसान भाई से मिल लेते हैं कि हमारे किसान क्या बोल रहे हैं बेलोरिक को लेकर।
नमस्ते।
भैया अपना थोड़ा परिचय बताइए अपने किसान भाई को।
मैं भरत पटेल खुटेरी से हूँ।
कोटरी पिथौरा से हैं।
यहाँ पिथौरा।
अच्छा भैया आप, आपके खेतों में बेलोरी का जैसे डेमो हुआ है तो आप कब डेमो हुआ है थोड़ा बताएंगे?
हम्म। जब मैं धान बुआई किया उसके आठ दस दिन बाद में हुआ है।
अच्छा घास का कंडीशन क्या था इसमें, कौन से पत्ते पे आप डेमो डाले हैं किसान?
अ, जैसे कि ऐसे आती है चूहा घास और भट्टा का घास आता है हमेशा अक्सर, तो उस चीज़ में बोले कि घास का खरपतवार नाशक है करके।
हाँ। और घास का कंडीशन क्या था, दो से ढाई पत्ता था या?
हाँ हाँ, ऐसे ही कुछ आया था, छोटा छोटा हुआ था, दो एक दो दो पत्ता हुआ था।
उस कंडीशन में। अच्छा, उस कंडीशन में आप डेमो डाले हैं।
हम्म।
भैया आपको रिजल्ट कैसा मिला?
अब जिसमें डाले हैं वो ठीक है, अपना खेत का थोड़ा ज़्यादा आया हुआ है घास।
मतलब <clears throat> जिस खेत में आप अपने पद्धति से डाले हैं वो थोड़ा आपको घास दिख रहा है उसमें और
हम्म। थोड़ा घास दिख रहा है और जो Syngenta से डाला है वो कंट्रोल में है पूरा।
मतलब कंट्रोल में है।
हम्म।
भैया आपको पूरा घास पे नियंत्रण मिला क्या बेलोरी को लेकर?
हाँ हाँ, पूरा नियंत्रण है।
अच्छा, जो जिसमें आप डेमो डाले हैं उस घा उस प्लाट पे पूरा नियंत्रित है, कोई भी घास नहीं है?
जिसमें डला है। नियंत्रित है, कोई घास नहीं दिख रहा है।
कोई भी घास नहीं है। भैया Syngenta कंपनी वाले बेलोरिक जब डेमो डाले थे उस टाइम आप थे क्या खेत में?
हाँ, मैं था ना, मेरे सामने में डाला है।
तो ये बोल रहा था कि उसमें कुछ मिला है क्या? और
नहीं, और कुछ नहीं डाला है उसमें मेरे को खाली मैं अपने जो उसमें आप अपने हिसाब से डाले हैं उसमें मैं और कुछ अलग से नहीं डाला हूँ।
अपने हिसाब से बस बेलोरी का ही डेमो डाले हैं, अलग से उसमें कुछ नहीं मिला है।
हाँ, कुछ नहीं डाला है।
भैया आप आपका जो प्लाट था जिसमें एक तो प्लाट छोड़े हैं Syngenta कंपनी वाले, तो उसमें आप अपने हिसाब से डाले हैं, तो उसमें क्या क्या दवाई डाले हैं भैया, कुछ बताएंगे?
हम्म। हम्म। मैं दवाई दुकान गया था, जो अच्छा लगा उन लोग को दिए हैं, जैसे वेस्पायरी गोल्ड डाला हूँ और चूहा के लिए यूरोस गोल्ड डाला हूँ।
हाँ। अच्छा, हाँ हाँ। अच्छा, अपने हिसाब से जो पुराने पद्धति आप जैसे डालते हैं वैसे डाले हैं।
हाँ। हाँ, वैसे ही डाला हूँ।
ठीक है, तो भैया आगे जाके जैसे बेलोरिक का बेलोरिक मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा तो आप डालेंगे कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, सभी खेतों में मैं डालूँगा इसको, रिजल्ट अच्छा लग रहा है।
अच्छा अच्छा, अपने किसान भाई को कुछ बताएंगे, हमारे किसान भाई को कुछ बताएंगे आप?
क्या बोल सकता हूँ कि <coughs> मेरे को तो अच्छा लग रहा है, आपको भी अच्छा लगे तो डालो।
अच्छा, thank you भैया। ये थे हमारे भैया जो डेमो डाले हैं, मतलब उनके खेतों में डेमो हुआ है। तो किसान भाइयों, जो बेलोरी का डोज है प्रति एकड़ 800 सौ एम एल हिसाब से इसको इस्तेमाल करना है और घास की अवस्था एक से दो पत्ता की स्टेज पर ही बेलोरिक का उपयोग करना है। बेलोरिक फसल के लिए पूर्णतः सेफ है। इसमें एक हाई क्वालिटी का सेपनर मिलाया गया है जो कि फसल को सुरक्षित रखता है। कौन कौन से घास को नियंत्रित करेगा उसकी बात करें तो बेलोरिक करवट घास को छोड़कर टोटल जितने भी प्रकार के घास आते हैं सभी घास को नियंत्रित करेगा। आखिरी में बेलोरिक केवल लाई चुपी खेतों के लिए ही उपयुक्त है। मुझे उम्मीद है किसान भाइयों की आपको बेलोरिक के लेकर जो सवालें थे काफ़ी सवालें हल हो गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।